सब्सक्राइब करें super tailor चैनल को और प्रेस करें इस बेल आइकॉन को ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सके।
हेलो दोस्तों, super tailor चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं formal fitting shirt की cutting किस तरह से की जाती है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप यहाँ पर measurement को देखकर समझ लीजिए। लेंथ का measurement है तीस इंच, शोल्डर साढ़े अठारह इंच, स्लीव चौबीस इंच, चेस्ट छत्तीस इंच, टमी पैंतीस इंच। दोस्तों गलती से पच्चीस इंच लिखा गया है और कॉलर है साढ़े पंद्रह इंच। तो चलिए दोस्तों, इस measurement के shirt की cutting किस तरह से की जाएगी आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बताने वाले हैं। तो आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको cutting समझने में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इस measurement के shirt की cutting करने के लिए सवा दो मीटर कपड़ा लिया है, जिसकी मदद से हम आपको shirt की cutting करना सिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, कपड़े को उल्टा कर कर जमा लेना। दोस्तों हम दोनों फ्रंट की cutting साथ में करेंगे, इसलिए हम कपड़े को देखिए इस तरह से डबल कर लेते हैं और फिर उल्टा करते हुए इसे जमा लेते हैं, क्योंकि मार्किंग हमेशा उल्टे कपड़ों पर ही की जाती है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर इस तरह से हमने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और अब यहाँ पर हम मार्किंग करके आपको बताने वाले हैं। तो चलिए मार्किंग किस तरह से की जाएगी हम समझ लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके कपड़े में किसी प्रकार के सल है तो आप यहाँ पर प्रेस कर कर उन सलों को दूर करें, उसके बाद ही आप cutting स्टार्ट करें। अगर आपके कपड़े में सल होगी तो आपको मार्किंग करने में काफ़ी प्रॉब्लम होगी और आपकी shirt की cutting भी सही तरीके से नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हमने कपड़े को अच्छे तरीके से जमा लिया है। अब हम समझ लेते हैं कि हमें फ्रंट की मार्किंग किस तरह से करना है। तो चलिए दोस्तों, हमें सबसे पहले सीधा स्केल लेना है और नीचे से जो भी आपको कपड़ा यहाँ पर दिख रहा है, डैमेज कपड़ा या फोल्ड किया हुआ कपड़ा, इसको हम यहाँ पर मार्किंग कर कर हटा देते हैं ताकि cutting होने के बाद हमारा इतना कपड़ा कटकर अलग हो जाए। इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, हम यहाँ पर प्लेट के लिए मार्किंग करेंगे। तो कोर काफ़ी चौड़ी दिख रही है आपको, तो कोर को हटाते हुए ये देखिए हमने कोर को हटाते हुए दो इंच यहाँ पर मेजर कर लिया है, जिसकी मदद से हम यहाँ पर बटन प्लेट और कांच प्लेट को बनाएंगे। तो आप हमें आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, प्लेट के लिए आपको दो इंच मार्जिन लेते हुए मार्किंग करना है और इसके बाद इन मार्किंगों को सीधे स्केल की मदद से मिला लेना है। तो इस तरह से हमारी जो shirt के प्लेट की मार्किंग होगी वो कंप्लीट हो जाएगी। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा, आप हमारी सारी स्टेप्स को वन बाय वन फॉलो करते जाए और अगर आपको स्टेप समझने में कोई प्रॉब्लम आए तो आप हमें कमेंट करें, डेफिनेटली हम आपकी कमेंट का रिप्लाई कर कर आपकी प्रॉब्लम को दूर करेंगे। अब आपको क्या करना है दोस्तों, हम यहाँ पर shirt की लंबाई के लिए मार्किंग करेंगे। तो आपने shirt की लंबाई का measurement देखा होगा तीस इंच था, आधा इंच हमें ऊपर सिलाई में जाएगा और आधा इंच डाउन में सिलाई में जाएगा बॉटम फोल्डिंग मार्जिन में। तो इस तरह से हमें एक इंच बढ़ा लेना है और तीस इंच में एक इंच बढ़ाएंगे तो हमारे इस तरह से shirt की जो लंबाई हो जाएगी वो इकतीस, थर्टी वन इंच हो जाएगी। ये देखिए करीब हमारा पूरा थर्टी वन एग्जैक्ट है। तो आप यहाँ पर लंबाई के लिए मार्किंग कर लें।
तो चलिए दोस्तों, लंबाई की मार्किंग हो जाने के बाद यहाँ पर हमें आर्म होल की मार्किंग करना है। तो आर्म होल की मार्किंग करने के लिए हमें चेस्ट का measurement देखना होगा। छत्तीस इंच चेस्ट का measurement था, जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा नौ इंच। आधा इंच fitting शर्ट होने के कारण यहाँ पर हम कम कर लेंगे और साढ़े आठ इंच पे आर्म होल के लिए मार्किंग कर देंगे। सेम इसी तरीके से आपको सभी measurement में करना है। साढ़े सोलह इंच पर यहाँ पर हमें पेट के लिए मार्किंग करना है और साढ़े पच्चीस इंच पे यहाँ पर हमें हिप के लिए मार्किंग करना है। तो दोस्तों सभी measurement में जब भी आप लॉन्ग शर्ट की cutting कर रहे हैं, fitting shirt की cutting कर रहे हैं, तो आपको इसी तरीके से measurement लेना है। तो हम आपको कुछ दूरी पर एक और मार्किंग इसी तरीके से करके बताएंगे ताकि हम जब सीधे स्केल की मदद से इन मार्किंगों को मिलाएं तो हमारी मार्किंग बिल्कुल सीधी हो। तो सबसे पहले तो हमें इकतीस इंच पे यहाँ पर लंबाई के लिए मार्किंग कर लेना है, साढ़े आठ इंच पे आर्म होल के लिए, साढ़े सोलह इंच पर टमी के लिए और साढ़े पच्चीस इंच पर हिप के लिए। इतनी मार्किंग हम कर लेंगे। इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, सीधा स्केल लेना और सीधे स्केल की मदद से इन मार्किंगों को मिला लेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, हमने दो मार्किंग इसीलिए की है ताकि हम जब फ्रंट के कपड़े पे इन मार्किंगों को सीधे स्केल की मदद से मिलाएं तो हमारी मार्किंग बिल्कुल एग्जैक्ट हो, सीधी हो। अब हमें क्या करना है, इन मार्किंगों का हमें यूज़ करते हुए आगे की मार्किंग करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर कॉलर का measurement साढ़े पंद्रह इंच है, तो आप यहाँ पर कॉलर चार्ट को देखते हुए आप समझ सकते हैं कि हमें पौने तीन इंच पर कॉलर के लिए यहाँ पर मार्किंग करना है। इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, साढ़े अठारह इंच शोल्डर का measurement है तो उसका हाफ होगा सवा नौ इंच और पाव इंच सिलाई मार्जिन लेते हुए यहाँ पर हमने साढ़े नौ इंच पर शोल्डर के लिए मार्किंग की है और दो इंच यहाँ पर हमने शोल्डर को डाउन कर लिया। अब हमें क्या करना है दोस्तों, चेस्ट का measurement छत्तीस इंच था जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा नौ इंच। तो यहाँ पर आप सबसे पहले नौ इंच पे मार्किंग कर ले और फिर दो इंच यहाँ पर नॉर्मल लूजिंग लेते हुए आप यहाँ पर मार्किंग करें। तो इस तरह से जो हमारी फ्रंट की चौड़ाई है दोस्तों ग्यारह इंच कंप्लीट हो गई है।
अब क्या करना है दोस्तों, सेम इसी तरीके से हम नीचे 11 इंच पे बॉटम में भी मार्किंग कर लेंगे, क्योंकि हमारी जो फ्रंट की चौड़ाई थी वो 11 इंच कंप्लीट थी। अब क्या करना है दोस्तों, हमें पेट के लिए मार्किंग करना है। टमी का measurement आपने देखा होगा 35 इंच था, जिसका वन फोर्थ करने पर आ जाएगा पौने नौ इंच। तो सबसे पहले तो हम पौने नौ इंच पे मार्किंग करेंगे और फिर दो इंच लूजिंग बढ़ाकर, ये देखिए चेस्ट का जो हमने मार्किंग करी थी ग्यारह इंच पे करी थी, तो हमें टमी के लिए क्या करना है, पहले वन फोर्थ कर लेना, पौने नौ इंच पे मार्किंग कर लेंगे और टमी में भी हमें दो इंच नॉर्मल लूजिंग के लिए बढ़ा लेना है। तो इस तरह से दोस्तों हमने यहाँ पर पौने ग्यारह इंच पे टमी के लिए मार्किंग कर ली है। अब दोस्तों हिप का जो measurement था उनचालीस इंच था। उनचालीस इंच का अगर आप वन फोर्थ करके देखेंगे तो पौने दस इंच आएगा। तो आप यहाँ पर पौने दस इंच बढ़ा लें। अब दोस्तों याद रखना है कि हमें हिप में दो इंच नहीं बढ़ाना, हिप में हम नॉर्मली डेढ़ इंच बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर हम हिप में डेढ़ इंच बढ़ाते हुए मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले आप पौने दस इंच में आप डेढ़ इंच बढ़ा लें, तो इस तरह से जो हो जाएगा आपका वो सवा ग्यारह इंच हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर सभी measurement के लिए मार्किंग कर लिए। अब हमें क्या करना है दोस्तों, शेप पट्टी लेना है और इसके हिसाब से हमें शेप देते हुए मार्किंग करना है। तो चलिए हम समझ लेते हैं किस तरह से हमें शेप देते हुए मार्किंग करना है। अब हमने हिप की मार्किंग के अकॉर्डिंग नीचे बॉटम की मार्किंग को बढ़ा लिया। ठीक है दोस्तों, नीचे हमने बॉटम की मार्किंग को भी सवा ग्यारह इंच कर लिया। अब यहाँ पर आप ऊपर से नीचे तक इन मार्किंगों को मिला लें। ये देखिए इस तरह से आप इन मार्किंगों को मिला लें।
अब जब हम शेप देंगे तो शेप इस तरह से देना है कि जो हमारी टमी की जो मार्किंग है वो पौने ग्यारह इंच पे आ जाए और हिप की जो मार्किंग है वो सवा ग्यारह इंच पे आ जाए, क्योंकि हमने हिप की मार्किंग सवा ग्यारह इंच पे की है। और नीचे जो दो इंच का हम ओपन शर्ट के लिए शेप लेते हैं तो इसी तरीके से हमने दो इंच का राउंड लेते हुए मार्किंग कर ली है। अब आपको राउंड स्केल लेना है और इस तरह से रखना है। ये देखिए, राउंड स्केल को आप इसी तरीके से जमाइए कि हमारी जो टमी की मार्किंग और हिप की मार्किंग आपस में मिल जाए। तो देखिए, आप देख सकते हैं हमारी जो शेप पट्टी हमने इस तरह से जमा ली है और फिर हम मार्किंग दे रहे हैं शर्ट की फिटिंग के लिए। दोस्तों, काफ़ी सारे व्यूवर्स का डाउट होता है कि सर आप दो इंच लूजिंग ले लेते हैं जिससे शर्ट की लूजिंग बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि हमें नॉर्मल जो हम सिलाई मार्जिन इसी में आ जाती है और बटन प्लेट और कांच प्लेट के लिए भी जो एक दूसरे के ऊपर प्लेट आती है तो वहाँ पर हमारा पौन इंच मार्जिन कम हो जाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि हमारी जो शर्ट की फिटिंग होगी वो एग्जैक्ट तरीके से होगी और आपको कभी भी फिटिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको ज़्यादा fitting shirt चाहिए तो आप सिलाई में हल्का सा पाव इंच और एक्स्ट्रा दबा लें, इस तरह से आपकी जो शर्ट की फिटिंग होगी वो परफेक्ट हो जाएगी। अब हमें आगे की मार्किंग करना है तो आगे की मार्किंग आपने हमने पहले करके रखी है, उसे आप स्केल की मदद से इस तरह से मिला लें। अब दोस्तों हमें यहाँ पर राउंड शेप में हम cutting करते हैं कॉलर की भी और आर्म होल की भी, तो हम इसी तरीके से यहाँ पर गोलाई में मार्किंग करते हुए फिर फ्रंट की हम cutting करेंगे। तो कॉलर के लिए सबसे पहले हम गोलाई में मार्किंग कर लेते हैं। इसके बाद हमें दोस्तों आर्म होल में मार्किंग करना है तो हम स्केल लेंगे और इस तरह से अंदर करीब आधा इंची इसको नीचे से अंदर रखते हुए हम मार्किंग करेंगे। तो देखिए हमने राउंड स्केल को करीब नीचे से आधा इंच अंदर रखते हुए मार्किंग की है और इसी मार्किंग से होते हुए हम आर्म होल में शेप देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमने आर्म होल में शेप दे दिया है। तो इस तरह से जो हमारी फ्रंट की मार्किंग है वो कंप्लीट हो गई है। चलिए इसकी cutting समझ लेते हैं। अब दोस्तों जिस तरह से हमने यहाँ पर फ्रंट की मार्किंग की, हमने मार्किंग करते वक्त बोला था कि हमारी जो कोर की चौड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो हम उसे cutting करते हुए अलग कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने कोर को काट कर अलग कर लिया है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, जिस तरह से हमने मार्किंग की है, प्लेट की जब cutting करें आप तो इसी तरीके से करें, करीब एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखते हुए आप cutting करें। तो ऐसा ही करें, अदरवाइज आपकी जो cutting होगी वो गलत हो जाएगी और आप प्लेट आसान तरीके से नहीं बना पाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आप यहाँ पर मार्किंग के अकॉर्डिंग cutting करें, कहीं से भी आपको कम ज़्यादा नहीं करना है। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी हम कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें तो उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमने फ्रंट की मार्किंग और cutting करना आपको बताया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर बैक की और आस्तीन की cutting किस तरह से करेंगे आपको बहुत ही आसान तरीके से हम बताने वाले हैं, तो आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको cutting से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों अगर आपको प्रॉब्लम आए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आप डेफिनेटली आपकी कमेंट का रिप्लाई करके आपकी प्रॉब्लम को दूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे की cutting समझ लेते हैं किस तरह से की जाएगी।
तो चलिए दोस्तों, बैक की cutting करने के लिए अब हमें क्या करना है, इस तरह से आप कपड़े को सबसे पहले फोल्ड करके रख ले। अब हमें फोल्ड कर, कितना करना है दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि हमने फ्रंट की चौड़ाई कितनी रखी है। तो आपको याद होगा हमने जो फ्रंट की चौड़ाई रखी है वो ग्यारह इंच रखी है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, बैक की चौड़ाई को हमें नॉर्मली आधा इंच कम करते हुए फोल्ड करना है। तो हमें यहाँ पर साढ़े दस इंच कपड़ा मेजर करते हुए इसे फोल्ड करते हुए जमाना है। इसके बाद दोस्तों जो नॉर्मली हम बैक की चौड़ाई रखते हैं वो फ्रंट से पौन इंच कम रखते हैं, क्योंकि जब बटन और कांच प्लेट को आप देखेंगे बटन लगाने के बाद तो पौन इंच वो एक दूसरे के ऊपर आ जाती है, ओवरलैप हो जाती है, जिससे हमारी जो फ्रंट की चौड़ाई है वो पौन इंच नॉर्मली कम हो जाती है। तो उसी के कारण यहाँ पर हम जब बैक की cutting करते हैं तो उसे भी हम पौन इंच कम cutting करते हैं। अब हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम समझते हैं कि इसकी मार्किंग किस तरह से करना है। और दोस्तों यहाँ पर हम शोल्डर की cutting बैक के साथ नहीं करने वाले, हम यहाँ पर शोल्डर और बैक की cutting अलग करेंगे। तो चलिए हम समझ लेते हैं कि इस तरह से बैक की cutting किस तरह से की जाती है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सीधा स्केल लेना और सीधे स्केल की मदद से एक मार्किंग इस तरह से ऊपर कर देना, ताकि जिससे जो भी रेशेदार कपड़ा हो या आपका कपड़ा अगर तिरछा हो तो वो भी मार्किंग होने के बाद सीधा हो जाए। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने कपड़े में मार्किंग कर ली है सीधी बिल्कुल, और यहाँ पर हम शोल्डर के लिए मार्किंग करेंगे। शोल्डर का जो measurement था दोस्तों साढ़े अठारह इंच था, जिसका हाफ करने पर आ जाएगा सवा नौ इंच और पाव इंच हमारा सिलाई मार्जिन। तो इस तरह से यहाँ पर हम साढ़े नौ इंच पर शोल्डर के लिए मार्किंग कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जो हमने मार्किंग की है उसे हम यहाँ पर इतनी मार्किंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम cutting करते हुए कपड़े को अलग कर लेंगे। उसके बाद हम समझेंगे कि आगे की मार्किंग किस तरह से की जाती है। तो चलिए दोस्तों हमें अब क्या करना है, कपड़े को हमने बराबर जमा लिया है, ऊपर से बराबर cutting करते हुए कर लिया है। अब हमें क्या करना है, जो मार्किंग वाला फ्रंट है उसे आपको बैक के कपड़े पे जमा लेना है। अब किस तरह से जमाना है चलिए दोस्तों ये समझने वाली बात है, तो आप ध्यान से इसे देखें। तो बैक से आप पौन इंच कपड़े को बाहर, जहाँ पर हम खड़े वहाँ पर आप देखिए कि हमने बैक को अंदर रखा है और फ्रंट को पौन इंच बाहर रखा है। इससे जो बैक की चौड़ाई है वो पौन इंच कम हो जाएगी और फ्रंट को ऊपर से हमने दो इंच बढ़ा के रखा है। ये देखिए यहाँ पर मेजर करके बता देते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से हमने फ्रंट को दो इंच मेजर करते हुए जमा लिया है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिएगा कि अगर यहाँ पर हल्का सा ज़्यादा हो तो इसे बिल्कुल सीधा cutting करें और आप यहाँ पर इसे जमा लें। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने कपड़े को और सीधा कर लिया है, क्योंकि हमारा दो इंच एग्जैक्ट नहीं आ रहा था। शोल्डर का जो नीचे डाउन वाला हिस्सा है वो और ऊपर वाला हिस्सा है वो हमारा दो इंच, ये डाउन वाले हिस्से को तो आप यहाँ पर बैक से मिला लें और ऊपर वाला जो हिस्सा है वो दो इंच ऊपर होना चाहिए। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर हमने फ्रंट को दो इंच ऊपर करते हुए जमा लिया और बैक से फ्रंट को पौन इंच हमने बाहर निकाल दिया। तो आप मेजर करके देखेंगे तो ऊपर से हमारा एग्जैक्ट दो इंच फ्रंट आ गया ऊपर, ये देखिए, और पौन इंच हमने ऊपर फ्रंट को बाहर करते हुए रखा है। तो इस तरह से आप यहाँ पर फ्रंट को जमाने के बाद इसकी मार्किंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों मार्किंग करते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना वो हम आपको बता देते हैं और फिर हम इसकी मार्किंग किस तरह से करेंगे चलिए समझ लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर इस तरह से बैक के कपड़े के जमाने के बाद फ्रंट को रख लें और फ्रंट को रखने के बाद जो हमारा जो फ्रंट का आर्म होल है, ये देखिए हमने शोल्डर की मार्किंग करी है सबसे पहले, और शोल्डर की मार्किंग करने के बाद जो बैक का आर्म होल है वहाँ से हम डेढ़ इंच अंदर, ये देखिए डेढ़ इंच अंदर हम मार्किंग करेंगे और इन मार्किंगों को शोल्डर की मार्किंग और आर्म होल की मार्किंग को सीधा करते हुए मार्किंग करेंगे। और आर्म होल में शेप इस तरह से देंगे, हल्का सा गोलाई में लेते हुए हमें आर्म होल में शेप देना है। अब दोस्तों नीचे से हमें क्या करना है, लॉन्ग शर्ट है तो हमें क्या करना है, हल्का सा नीचे से बैक को cutting करते वक्त हम आधा इंच कम cutting करेंगे ताकि जो भी नीचे से बैक के झुलने की समस्या है वो आपकी ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह से हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। तो दोस्तों जिस तरह से हमने यहाँ पर बैक की मार्किंग की है, बिल्कुल मार्किंग के अकॉर्डिंग हम बैक की cutting कर लेंगे। तो दोस्तों बैक की cutting करते वक्त आपको ध्यान यही देना है कि हमने जो बैक के कपड़े को जमाया है वो हमने पौन इंच फ्रंट से कम जमाया है और ऊपर से फ्रंट को दो इंच ऊपर रखते हुए जमाया। तो इसी तरीके से आप यहाँ पर फ्रंट को जमाइए, उसके बाद तो मार्किंग करना बहुत ही आसान है। और ये देखिए हम नीचे से जब हम cutting करेंगे तो बैक को करीब हल्का सा पाव इंच से आधा इंच के बीच में हम यहाँ पर छोटा करते हुए cutting करेंगे ताकि जो हमारे नीचे बैक की बढ़ने की समस्या है वो भी खत्म हो जाए। तो इस तरह से हमारी बैक की cutting कंप्लीट हो गई है। अब चलिए दोस्तों बैक की cutting होने के बाद हम समझ लेते हैं कि आस्तीन की cutting किस तरह से करना होती है। तो देखिए दोस्तों हम कपड़े को यहाँ पर डबल कर रहे हैं। अब दोस्तों हम डबल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम दोनों आस्तीनों की cutting यहाँ पर साथ में करने वाले हैं। सीधा कपड़ा आपको अंदर रखना है और इस तरह से आप कपड़े को बिल्कुल बराबर फोल्ड कर ले, कोर से कोर मिला ले ताकि हमारा जो आस्तीन है वो बिल्कुल बराबर cutting हो। दोनों आस्तीनों की लंबाई चौड़ाई बिल्कुल बराबर होगी अगर आप कपड़े को सही तरीके से आप फोल्ड कर रहे हो। ये देखिए इस तरह से हमने फोल्ड कर लिया है और आस्तीन की cutting करने के लिए हमें कपड़े को ऊपर से हल्का सा ज़्यादा फोल्ड करना होता है। अब दोस्तों कितना फोल्ड करना होता है तो ये आर्म होल की मार्किंग पे डिपेंड करता है जो हमने फ्रंट में की थी। तो हमने फ्रंट में जो आर्म होल की मार्किंग की थी दोस्तों वो साढ़े आठ इंच पे की थी। तो आप यहाँ पर आस्तीन को भी ऊपर से साढ़े आठ इंच ही फोल्ड करते हुए जमाएं। तो देखिए यहाँ पर हमने साढ़े आठ इंच मेजर कर लिया है कोर को हटाते हुए और फिर यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सीधा स्केल लेना और ऊपर से जो हमने कपड़े को फोल्ड किया है वहाँ पर आप सीधे स्केल की मदद से मार्किंग कर ले और कपड़े को बिल्कुल सीधा कर लें। ये देखिए हमने सीधी मार्किंग कर ली है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, आस्तीन को नीचे से तीन इंच डाउन करते हुए आपको एक मार्किंग करना है क्योंकि हमने आर्म होल में भी जब शेप दिया था तो हमने ढाई इंच का कर्व लिया था। तो यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, तीन इंच की नीचे से डाउन करते हुए आप मार्किंग कर ले। अब हमें आस्तीन की लंबाई के लिए मार्किंग करना है तो दोस्तों आस्तीन की जो लंबाई थी वो चौबीस इंच थी और यहाँ पर हम तीन इंच के कप लगा रहे हैं तो हम दो इंच कम करते हुए आस्तीन की लंबाई के लिए मार्किंग करेंगे। तो चौबीस में से जब आप दो इंच कम करेंगे तो आपका आएगा बाईस इंच। तो बाईस इंच पर आप आस्तीन की लंबाई के लिए मार्किंग कर लें। दोस्तों अगर आप यहाँ पर ढाई इंच के कप लगाएंगे तो आपको डेढ़ इंच ही कम करना होगी। फिलहाल यहाँ पर हम तीन इंच के कप लगाने वाले हैं तो हमने दो इंच आस्तीन की लंबाई में कम करते हुए मार्किंग की है। जब आप stitching करने के बाद शर्ट के स्लीव में आस्तीन की लंबाई का measurement देखेंगे तो एग्जैक्ट चौबीस इंच कंप्लीट आएगा। अब नीचे से दोस्तों यहाँ पर हम साढ़े पाँच इंच लूजिंग लेते हुए मार्किंग करने वाले हैं। तो देखिए साढ़े पाँच इंच हमने यहाँ पर लूजिंग लेते हुए मार्किंग कर ली है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ऊपर से जो हमने साढ़े आठ इंच पे और जो नीचे साढ़े पाँच इंच पे हमने मार्किंग की है उसे मिलाते हुए हम यहाँ पर सीधे स्केल की मदद से मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने ऊपर से साढ़े आठ और नीचे से जो साढ़े पाँच इंच पे की थी उसे हमने मार्किंग मिलाते हुए सीधे स्केल की मदद से मार्किंग कर ली। अब दोस्तों जो हमने तीन इंच का नीचे जो राउंड में मार्किंग ली है हमने नीचे, तो वहाँ से आप यहाँ पर करीब ढाई इंच छोड़ लें। उसके बाद यहाँ पर आप कर्व शेप मीन्स राउंड में मार्किंग करना स्टार्ट करें। तो देखिए इस तरह से जो हमने तीन इंच पे नीचे मार्किंग की थी उस तरह से राउंड में शेप में मार्किंग करते हुए आप उस मार्किंग को मिला लीजिए। अब दोस्तों काफ़ी सारे व्यूवर्स की और काफ़ी सारे कस्टमर की प्रॉब्लम आती है कि आस्तीन सर लूज़ हो जाती है। जो आज का पैटर्न है आस्तीन बिल्कुल फिटिंग, तो उसको आप करने के लिए यहाँ पर आप हल्का सा राउंड में लेते हुए आस्तीन को फिटिंग शेप दे सकते हैं। अगर आप ज़्यादा फिटिंग चाहते हैं तो आप इस राउंड को बढ़ा भी सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से यहाँ पर हमने राउंड में मार्किंग करते हुए आस्तीन की फिटिंग को थोड़ा बढ़ा लिया है। तो इस तरह से जो हमारी आस्तीन की फिट, फिटिंग होगी वो बिल्कुल परफेक्ट होगी। तो चलिए आगे समझ लेते हैं हमें क्या करना है। तो दोस्तों हमने जिस तरह से यहाँ पर आस्तीन की मार्किंग की है बिल्कुल मार्किंग के अकॉर्डिंग हम आस्तीन की cutting कर लेंगे। दोस्तों cutting करने के बाद हम आपको बताएंगे कि हम किस तरह से फ्रंट में आपने देखा होगा हमने आर्म होल का जो राउंड लिया था ज़्यादा लिया था और बैक में हमने आर्म होल का जो राउंड था वो कम लिया था। तो उसी के राउंड में ही आस्तीन को फिट करना है। तो हमें जो फ्रंट का जो राउंड ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर हम फ्रंट पार्ट में जो आस्तीन का फ्रंट पार्ट होगा वहाँ पर हम हल्का सा राउंड ज़्यादा लेते हुए cutting करेंगे। हम आपको बताएंगे कि आगे हमें किस तरह से करना है। फिलहाल यहाँ पर आप मार्किंग के अकॉर्डिंग आस्तीन की cutting कर लें। तो देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हमने राउंड के हिसाब से यहाँ पर मार्किंग के हिसाब से आस्तीन की cutting कंप्लीट कर ली है। अब हम समझाने वाले हैं कि आगे आपको किन बातों का ध्यान रखना। अब क्या करना दोस्तों, यहाँ पर आप आस्तीन को इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए जमा लें और मार्किंग कर लें। अब जो मार्किंग आपको कपड़े पे दिखेगी तो देखिए जो मार्किंग वाला हिस्सा है इसे हम फ्रंट पार्ट कंसिडर करते हैं और बैक पार्ट में हम यहाँ पर आस्तीन पट्टी के लिए कट लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हमें आस्तीन पट्टी के लिए कट लगाना है। तो जो मार्किंग आई है कपड़े पे उससे करीब आधा इंच और अंदर की ओर करते हुए आप यहाँ पर सीधे स्केल की मदद से मार्किंग कर लें। अब दोस्तों हमें आस्तीन पट्टी के लिए कट लगाना है, तो आप यहाँ पर क्या करें, करीब पाँच इंच का आप यहाँ पर आस्तीन पट्टी के लिए कट लगा लें और यहाँ पर आस्तीन पट्टी हम बनाने वाले हैं। इसके बाद हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट में किस तरह से शेप देंगे दोस्तों, ये कट लगाने के बाद हम आपको समझाते हैं। तो ये देखिए हमारा कट कंप्लीट हो गया है। अब दोस्तों जो फ्रंट पार्ट में हमने आर्म होल की जो cutting ज़्यादा की थी तो उसी को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर हम आस्तीन में भी हल्का सा राउंड ज़्यादा लेते हुए cutting करेंगे। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों अगर आप न्यू लर्नर हैं तो आप मार्किंग करें, उसके बाद ही आप cutting करें। ऐसा करने से दोस्तों जो आपकी cutting होगी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से होगी और आपकी cutting में कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो पहले आप मार्किंग करें और आपका शेप देख लें कि आपने जो मार्किंग की है बिल्कुल सही तरीके से की या नहीं की है। तो इसी हिसाब से आपको मार्किंग करना है और फ्रंट पार्ट के लिए आपको cutting कर लेना। तो इतनी cutting आप एक्स्ट्रा कर लें ताकि आप फ्रंट पार्ट में आस्तीन को आसानी से अटैच कर सकें। तो दोस्तों इतनी cutting होने के बाद जो आपकी आस्तीन की cutting वो बिल्कुल कंप्लीट हो गई है और आप यहाँ पर सेंटर के लिए मार्किंग करते हुए, ताकि जब हम आस्तीन की stitching करें तो हम सेंटर से सेंटर को मिला सकें। जो हमने शोल्डर में भी हमें कट लगाएंगे वहाँ से हम आस्तीन के सेंटर को और शोल्डर के सेंटर को मिलाते हुए stitching करेंगे। तो आप यहाँ पर इस तरह से फोल्ड कर ले तो आप देखेंगे दोस्तों हमारी जो आस्तीन की cutting है बिल्कुल कंप्लीट हो गई है।
चलिए दोस्तों, आस्तीन की cutting होने के बाद हम शोल्डर की cutting करने वाले तो यहाँ से मेज़र कर लेते हैं। ये देखिए कपड़ा ज़्यादा नहीं है, यहाँ से हम शोल्डर की cutting नहीं कर सकते, तो हम अदर साइड से यहाँ पर शोल्डर की cutting करेंगे। और दोस्तों हम यहाँ पर डबल शोल्डर की cutting करने वाले हैं। तो दोस्त डबल शोल्डर की cutting करने के लिए आप यहाँ पर कपड़े को डबल रखें, उसके बाद आप, आप यहाँ पर शोल्डर की cutting करने के लिए कपड़े को फोल्ड कर लें, जिस तरह से हम आपको बता रहे हैं। ये देखिए आप इस तरह से यहाँ पर कपड़े को फोल्ड कर लें। यहाँ से हम यहाँ पर शोल्डर की cutting करके आपको बताएंगे। तो इस तरह से फोल्ड करने के बाद दोस्तों आपको शोल्डर का जो measurement था आपको याद होगा साढ़े अठारह इंच था, जिसका हाफ करने पर आ जाएगा सवा नौ इंच। तो यहाँ से आप मेज़र कर ले सवा नौ इंच और पाव इंच सिलाई मार्जिन साढ़े नौ और हल्का सा आप एक्स्ट्रा रखते हुए कपड़े को फोल्ड करें। तो ये देखिए हमने यहाँ पर इस तरह से कपड़े को फोल्ड करते हुए जमा लिया है। अब यहाँ पर हम शोल्डर की मार्किंग किस तरह से करेंगे, चलिए दोस्तों हम आपको समझा देते हैं। दोस्तों अब हम शोल्डर की मार्किंग स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं कि आपको मार्किंग किस तरह से करना है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर गले के लिए मार्किंग करेंगे। तो दोस्तों आपको याद होगा हमने गले में पौने तीन इंच पे फ्रंट में मार्किंग की थी, तो आप यहाँ पर पाव इंच बढ़ा लें और तीन इंच पे मार्किंग करें। हमेशा आपको ऐसा ही करना है, फ्रंट में जितने भी गले का measurement हो उसे आप पाव इंच बढ़ाते हुए बैक में गले के लिए मार्किंग करें। तो देखिए यहाँ पर तीन इंच पे हमने यहाँ पर गले की चौड़ाई के लिए मार्किंग कर ली है। अब यहाँ से आपको ये देखिए ये जो हिस्सा है यहाँ से आपको डेढ़ इंच गले को डाउन करना है और छः इंच चौड़ाई का हम शोल्डर cutting करने वाले, तो आप यहाँ पर गले की चौड़ाई और शोल्डर की चौड़ाई के लिए मार्किंग कर ले। तो ये देखिए छः इंच तो हमारे शोल्डर की चौड़ाई के लिए हो गया है और डेढ़ इंच हमें गले को डाउन करते हुए मार्किंग करना है। तो देखिए हाँ यहाँ पर हमने गले को डेढ़ इंच डाउन करते हुए मार्किंग कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, इतनी मार्किंग करने के बाद ये देखिए हमने डेढ़ इंच गले को डाउन कर लिया है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, जो छः इंची हमने जो शर्ट चौड़ाई के लिए मार्किंग की है उसे आप पूरे फ्रंट शोल्डर के कपड़े पे आप कर लें। अब आपको क्या करना है दोस्तों, शोल्डर के जो measurement था साढ़े अठारह इंच था, हाफ करने पे सवा नौ इंच और पाव इंच सिलाई मार्जिन। तो इस तरह से आप साढ़े नौ इंच पे शोल्डर के लिए मार्किंग कर लें और हल्का सा आप यहाँ पर चार इंच चौड़ाई रखें, क्योंकि दो इंच तो हमारा शोल्डर डाउन हो गया था। तो इस तरह से यहाँ पर आप छः इंच में से दो इंच कम करते हुए चार इंच शोल्डर की चौड़ाई रखें। जो ऊपर से हमने ये देखिए, जब ऊपर की आप मार्किंग करें तो हल्की सी मार्किंग आप ऊपर से बाहर निकालते हुए करें। ये इस तरह से ये देखिए आप हल्का सा स्केल को ऊपर से राउंड में ले लें और फिर इस तरह से शोल्डर की मार्किंग करें। अब आपको क्या करना है दोस्तों, जो हमने ऊपर से जो फ्रंट से जो शोल्डर अटैच होगा ये देखिए उसकी हम यहाँ पर मार्किंग कर ली थी, उसे मिला लें आप और शोल्डर के गले में राउंड में मार्किंग करते हुए आप यहाँ पर शोल्डर की मार्किंग को कंप्लीट करें। तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर शोल्डर की cutting अलग से कर सकते हैं। तो इसके बाद इस तरह से जो हमारी शोल्डर की मार्किंग है कंप्लीट हो गई है। तो चलिए दोस्तों, जिस तरह से यहाँ पर हमने शोल्डर की मार्किंग की है, मार्किंग के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर शोल्डर की cutting कर लेते हैं। तो दोस्तों हमने आपको बताया कि हम किस तरह से अलग से शोल्डर की cutting कर सकते हैं। काफ़ी सारे वीडियो में हमने आपको बताया कि हम किस तरह से बैक के साथ ही शोल्डर की cutting कर सकते हैं। अगर आपको इस तरह के शोल्डर की cutting का भी वीडियो देखना तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप जाकर इस तरह के शोल्डर की cutting का भी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि शोल्डर cutting करने के बाद यहाँ पर फ्रंट से अटैच करने के बाद किस तरह से दिखेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thanks for watching.